Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। दोस्तों 10 मिनट Amrit Series में आज हम डिस्कस करेंगे 2023 के प्रमुख gi tag. और ये जो gi tag हैं जुलाई 2023 तक अपडेटेड हैं, तो आप इन्हें नोट कर सकते हैं या फिर पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा हमारे Telegram Channel से। आप टेलीग्राम पर जाइए, studykar ऑफिशियल सर्च करेंगे तो आपको हमारा चैनल मिल जाएगा, ज्वाइन करेंगे तो आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा। इसके अलावा आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर लें, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां पर भी आपको पीडीएफ उपलब्ध हैं। दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, बिहार के किस जिले में उत्पादित होने वाले सुगंधित मरचा चावल या मिर्चा चावल को gi tag मिला है? आंसर हो जाएगा पश्चिम चंपारण। तो पश्चिम चंपारण में ये मिर्चा चावल या मरचा चावल पाया जाता है, तो उसे अभी हाल ही में gi tag दिया गया है। और यह चावल काली मिर्च की तरह दिखाई देता है, इसलिए इसे मिर्चा चावल या मरचा राइस के नाम से जाना जाता है। दोस्तों बिहार में और भी gi tag दिए गए हैं, जैसे जर्दालू आम, भागलपुर की कतरनी चावल, मुजफ्फरपुर की शाही लीची, मगध क्षेत्र का मगही पान और मिथिला का मखाना, ये सभी gi tag बिहार से रिलेटेड हैं। किस राज्य के बनारसी पान को gi tag दिया गया है? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश के बनारस में जो पान मिलता है वो कहलाता है बनारसी पान और इसको अभी हाल ही में gi tag दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के बनारस लंगड़ा आम को gi tag दिया गया है? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। दोस्तों लंगड़ा आम का उत्पादन उत्तर प्रदेश के कई जिलों में होता है, लेकिन बनारस का जो लंगड़ा आम है वो अपनी एक अलग पहचान रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले के रामनगर भंटा, जो कि एक बैगन है, उसको gi tag दिया गया है? आंसर है इसका वाराणसी। तो वाराणसी में जो रामनगर भंटा जो बैगन पाया जाता है उसे अभी हाल ही में gi tag दिया गया है। ये आप देख सकते हैं, ये इस प्रकार का होता है और इसका जो रंग होता है वो सफेद होता है। उत्तर प्रदेश के किस जिले के प्रसिद्ध आदम चीनी चावल को gi tag दिया गया है? आंसर हो जाएगा चंदौली। तो जो चंदौली का आदम चीनी चावल है उसे हाल ही में gi tag दिया गया है। और आदम चीनी चावल की बात करें तो यह काफी सुगंधित होता है और खास तौर पर इसकी खेती चंदौली में की जाती है। किस राज्य के प्रसिद्ध अलीगढ़ ताला को gi tag दिया गया है? तो दोस्तों अलीगढ़ के जो ताले हैं वो प्रसिद्ध हैं उत्तर प्रदेश के, तो उन्हें अभी हाल ही में gi tag दिया गया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। अलीगढ़ ताला को gi tag हैंडीक्राफ्ट कैटेगरी में दिया गया है। उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ जिले का ताला देश और दुनिया में काफी मशहूर है। उत्तर प्रदेश के किस जिले के उत्पाद वखिरा के पीतल के बने बर्तन, जिसे वखिरा ब्रास बेयर के नाम से जाना जाता है, को gi tag दिया गया है? तो आंसर हो जाएगा इसका संत कबीर नगर। तो जो संत कबीर नगर का वखिरा ब्रासवेयर है या वखिरा के पीतल के जो बने बर्तन हैं वो काफी प्रसिद्ध हैं, तो उन्हें अभी हाल ही में gi tag दिया गया है। ये आप देख सकते हैं, ये दोस्तों वखिरा ब्रासवेयर हैं, तो इन्हें अभी हाल ही में gi tag दिया गया है। और वखिरा की जो पहचान है फूल और पीतल के बर्तनों से होती है। अगला क्वेश्चन है, बांदा सजर पत्थर शिल्प को gi tag मिला है, यह किस राज्य का विश्व प्रसिद्ध हस्तशिल्प है? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश के बांदा सजर पत्थर शिल्प को अभी हाल ही में gi tag दिया गया है। यह देखिएगा दोस्तों, पत्थरों पर इस प्रकार की नक्काशी की जाती है जो कि बांदा सजर पत्थर शिल्प कहलाता है, तो इसे हैंडीक्राफ्ट कैटेगरी में अभी हाल ही में gi tag दिया गया है। उत्तर प्रदेश के किस जिले के मशहूर नगीना लकड़ी शिल्प को gi tag दिया गया है? आंसर हो जाएगा बिजनौर। तो बिजनौर की जो नगीना लकड़ी शिल्प है उसे अभी हाल ही में gi tag दिया गया है और हैंडीक्राफ्ट कैटेगरी में gi tag दिया गया है। किस राज्य के प्रतापगढ़ आंवला को gi tag दिया गया है? तो प्रतापगढ़ जो है ये उत्तर प्रदेश में स्थित है, तो वहां के आंवला को अभी हाल ही में gi tag दिया गया है। और यह जो आंवला है ये उत्तर प्रदेश के one district one product project में भी शामिल है। अगला क्वेश्चन है, रीवा सुंदरजा आम का उत्पादन किस राज्य में होता है जिसे gi tag मिला है? तो रीवा सुंदरजा आम जो है ये मध्य प्रदेश में उत्पादित होता है। मध्य प्रदेश का जो रीवा डिस्ट्रिक्ट है वहां पर इसका उत्पादन होता है, तो इसे अभी हाल ही में gi tag दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के प्रसिद्ध हाथरस हींग को gi tag मिला है? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश की जो हाथरस हींग है उसको अभी हाल ही में gi tag प्रदान किया गया है। अगला प्रश्न है, किस केंद्र शासित प्रदेश के लद्दाख सिंह स्कोस को gi tag मिला है? तो दोस्तों नाम में ही छुपा हुआ है उसके लद्दाख, आंसर हो जाएगा इसका लद्दाख। तो लद्दाख सिंह स्कोस को हैंडीक्राफ्ट क्षेत्र में अभी हाल ही में gi tag दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ के किस जिले में नगरी दुबराज जो कि एक चावल है का उत्पादन होता है जिसे gi tag मिला है? आंसर हो जाएगा धमतरी। तो छत्तीसगढ़ के धमतरी डिस्ट्रिक्ट में नगरी दुबराज नामक चावल का उत्पादन होता है जिसे अभी हाल ही में gi tag प्रदान किया गया है। और इस चावल के दाने छोटे होते हैं और चावल पकाने के बाद खाने में बहुत ही नरम होते हैं, तो यह इसकी विशेषता है। किस राज्य के मनप्राई मुरुक्कू को gi tag प्रदान किया गया है? आंसर है तमिलनाडु। तो दोस्तों जो मनप्राई मुरुक्कू है यह एक प्रकार का नाश्ता है, तो इसे अभी हाल ही में gi tag दिया गया है। कंबन पन्नीर थराचाई जो कि एक अंगूर है उसका उत्पादन किस राज्य में प्रमुख रूप से होता है जिसे gi tag दिया गया है? आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। तो दोस्तों कंबन पन्नीर थराचाई अंगूर की खासियत है कि इसका उत्पादन पूरे साल होता है। आमतौर पर अंगूर केवल जनवरी और अप्रैल के दौरान ही काटे जाते हैं, लेकिन जो कंबन पन्नीर थराचाई अंगूर है ये पूरे साल उत्पादित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तमिलनाडु के किस जिले के मार्तंडम शहद को gi tag प्रदान किया गया है? आंसर हो जाएगा कन्याकुमारी।
तो तमिलनाडु के कन्याकुमारी डिस्ट्रिक्ट में ये शहद पाया जाता है और इसे प्राकृतिक सामग्री के रूप में gi tag प्रदान किया गया है। किस राज्य के प्रसिद्ध खाद्य सामग्री ऊटी वर्की को gi tag दिया गया है? आंसर हो जाएगा इसका तमिलनाडु। तो तमिलनाडु का एक प्रमुख फूड है ऊटी वर्की, तो उसे अभी हाल ही में gi tag दिया गया है। और तमिलनाडु के ऊटी में बनाया जाने वाला एक खास बिस्किट है और यह कुरकुरा होता है या इसकी विशेषता होती है। किस राज्य के मानाम दोराई पॉटरी को gi tag दिया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तमिलनाडु। ठीक है, तो तमिलनाडु का जो मानाम दोराई पॉटरी है उसे अभी हाल ही में gi tag दिया गया है। ये आप देख सकते हैं, ये पॉटरी है और दोस्तों इसे gi tag दिया गया है। और तमिलनाडु के शिवगंगा जिले में एक शहर है मनाम दोराई, उसी के नाम पर इस पॉटरी का नाम रखा गया है, जहां पर मिट्टी के बर्तन बनाए जाते हैं, खिलौने बनाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के प्रसिद्ध सेलम साबुदाना को gi tag दिया गया है? आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। तो तमिलनाडु के सेलम साबुदाना को अभी हाल ही में gi tag दिया गया है। और सेलम की बात करें तो यह तमिलनाडु का एक डिस्ट्रिक्ट है और इसी के नाम पर इस साबुदाने का नाम रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मशहूर पान ऑथर बैटरी लाई को gi tag मिला है? आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। तो तमिलनाडु में पाया जाता है ऑथर बैटरी लाई पान, तो उसे अभी हाल ही में gi tag दिया गया है। और तमिलनाडु के थुथुकुडी जिले में इसका उत्पादन किया जाता है। और इस पान की जो विशेषता होती है कि पत्तियों का डंठल दूसरे की तुलना में काफी लंबा होता है या इसकी विशेषता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रदेश के प्रसिद्ध नेगामम सूती साड़ी को gi tag प्रदान किया गया है? आंसर हो जाएगा इसका तमिलनाडु। तो तमिलनाडु में पेरे नेगमम एक नगर है, उसके नाम पर इस साड़ी का नाम रखा गया है। और दोस्तों इस नगर में सूती साड़ी का उद्योग है, इसलिए इसे अभी हाल ही में gi tag प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मईलाडी स्टोन नक्काशी को gi tag मिला है? आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। तो दोस्तों मईलाडी भारत के तमिलनाडु राज्य के कन्याकुमारी जिले में स्थित एक नगर है और वहां की जो पत्थर पर की जाने वाली नक्काशी है वो काफी फेमस है और इसे मईलाडी स्टोन कार्विंग के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, रामबन सुलाई मधु जो कि एक शहद है का उत्पादन किस केंद्र शासित प्रदेश में होता है? आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर के रामबन डिस्ट्रिक्ट में इसका उत्पादन होता है। किस केंद्र शासित प्रदेश के ऊधमपुर कलाड़ी जो कि एक डेयरी उत्पाद है को gi tag मिला है? आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। तो दोस्तों यह डेयरी प्रोडक्ट चीज से बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के किस जिले के प्रसिद्ध मुस्क बुदजी चावल को gi tag मिला है? आंसर हो जाएगा अनंतनाग। तो दोस्तों मुस्क बुदजी चावल को कृषि के क्षेत्र में gi tag प्रदान किया गया है। किस केंद्र शासित प्रदेश के भद्रवाह राजमा को gi tag मिला है?
आंसर हो जाएगा इसका जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर के भद्रवाह राजमा को अभी हाल ही में GI tag दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस केंद्र शासित प्रदेश के राजौरी चिकरी लकड़ी शिल्प को GI tag मिला है? आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। तो दोस्तों, यह जो चिकरी लकड़ी होती है यह काफी मुलायम होती है और इससे सजावट का सामान और घर की जरूरतों का सामान बनाया जाता है और यह खास तौर पर राजौरी में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस केंद्र शासित प्रदेश की मशहूर बसोहली पश्मीना ऊनी प्रोडक्ट को GI tag मिला है? आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। अगला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के किस जिले के विश्व प्रसिद्ध बसोहली पेंटिंग को GI tag दिया गया है? आंसर हो जाएगा कठुआ। तो दोस्तों, कठुआ जिले के बसोहली पेंटिंग को अभी हाल ही में GI tag दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के थैकल रतन शिल्प को GI tag मिला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। तो थैकल तमिलनाडु के नागापट्टिनम जिले में स्थित एक गांव है और यहाँ का रतन क्राफ्ट मशहूर है और इसी को अभी हाल ही में GI tag दिया गया है। किस राज्य के मशहूर पान का पत्ता सोलह बंधन बैटरी लाई को GI tag दिया गया है? आंसर हो जाएगा इसका तमिलनाडु। तो तमिलनाडु में जो सोलह बंधन बैटरी लाई पान है, पान का पत्ता है, उसको अभी हाल ही में GI tag दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, किस केंद्र शासित प्रदेश के रामबन अनारदाना को GI tag दिया गया है? तो जो रामबन अनारदाना है ये पाया जाता है दोस्तों जम्मू कश्मीर में, तो इसे अभी हाल ही में GI tag दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में बनने वाले अमरोहा ढोलक को GI tag मिला है? आंसर हो जाएगा अमरोहा। तो दोस्तों, अमरोहा ढोलक यह प्राकृतिक लकड़ी से बना हुआ एक संगीत वाद्य यंत्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंदूर तूर दाल रेड ग्राम के लिए किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश को GI tag मिला है? आंसर हो जाएगा तेलंगाना। तो तेलंगाना के तंदूर तूर दाल को अभी हाल ही में GI tag दिया गया है और यह एक अरहर की दाल की किस्म है। तो दोस्तों, ये थे GI tag से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो आप इन्हें नोट कर लीजिएगा। अब आपसे एक सवाल पूछते हैं जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। किस राज्य के बनारस लंगड़ा आम को GI tag मिला है? जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। अगर लेक्चर पसंद आया हो तो आप इसे लाइक कर दें, शेयर भी कर दें सभी दोस्तों को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।